तो देखिए, अब बात कर लेते हैं खबरों पर विस्तार से और सबसे पहले बात उस खबर की जो हम सब की चिंता बढ़ा रही है। कोरोना एक बार फिर डराने लगा है। पिछले एक हफ्ते में कोरोना की रफ्तार ने सरकार की चिंता बढ़ा दी है और ऐसे में केंद्र सरकार अब अलर्ट मोड पर आ गई है और उसी से जुड़ी ये बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं। कोरोना के जो मामले लगातार बढ़ रहे हैं, इससे बचने के उपाय क्या है, सावधानी किस तरीके से बरतनी है, कितना चिंता करनी चाहिए और क्यों करनी चाहिए, ये सब बताने के लिए हमारे साथ तीन खास मेहमान भी जुड़ गए हैं। समीर भाटी साहब, director Star Imaging Path Labs के भी हमारे साथ मौजूद हैं। उस स्थिति को समझाने के लिए हमारे साथ समीर भाटी साहब भी मौजूद हैं, डायरेक्टर हैं आप स्टार इमेजिंग पैथ लैब्स के। भाटी साहब, मैं आपसे समझना चाहूंगा, बार बार कोरोना अपने स्ट्रेन भी बदलता रहा, अलग अलग नाम, अलग अलग वेरिएंट्स हम देखते रहे। अभी जो हम देख रहे हैं, जिस तरीके से मामले बढ़ रहे हैं, क्या कोई नया स्ट्रेन है, किसी अलग तरह का चेंज इसमें दिखाई दे रहा है, सिम्टम्स कुछ अलग तरीके के दिखाई दे रहे हैं?
बिल्कुल, देखिए अगर शुरुआती दौर से देखें तो अल्फा, बीटा, डेल्टा जो कि सबसे ज्यादा डेडली था और ओमिक्रॉन जिसकी वजह से थर्ड वेव आई थी, ये ओमिक्रॉन की वंशावली चल रही है। ओमिक्रॉन या उसके जो सब वेरिएंट थे या उसके जो सब लीनिएजेस थे या उसके रिकॉम्बिनेंट, जिस भी प्रकार के उसके वेरिएंट आए ओमिक्रॉन के, उनमें देखा गया कि वो कंटेजियस थे, संक्रामक हैं और ये भी संक्रामक है। अभी हम XBB 1.16 जो देख रहे हैं, री इन्फेक्शन कॉज भी करता है कि अगर आपको पहले भी संक्रमण हुआ है आपको फिर भी संक्रमण हो सकता है। इम्यून एस्केप है, मतलब अगर आपको वैक्सीन लगी है या आपको पहले से संक्रमण हुआ है तो भी आपको संक्रमण हो सकता है। जितना और हमें इसके बारे में पता है कि upper respiratory tract infection cause करता है, आपके लंग्स तक नहीं पहुंचता है। हॉस्पिटलाइजेशन इसमें थर्ड वेव में हमने देखा नहीं कि जिस तरह से बढ़ा, और वो फिलहाल अभी भी हम देख नहीं रहे हैं, ना ही बीमारी की गंभीरता। तो यहाँ पर पब्लिक हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से भी हम देखते हैं कि R0 value की भाई एक पर्सन कितने व्यक्तियों को संक्रमित कर रहा है, ये अभी बहुत ज्यादा इसके ऊपर उस तरह से पैनिक होने की जरूरत नहीं है। हाँ, पॉजिटिविटी रेट को भी यहाँ पे बहुत ज्यादा ट्रैक करने की जरूरत नहीं है।
जी।
यहाँ सिर्फ हमें देखना है कि हॉस्पिटलाइजेशन तो बढ़ रहा है कि नहीं बढ़ रहा। बाकी एक चीज पे ध्यान जरूर देखना होगा कि चाहे हमने ओमिक्रॉन के केसेस भी देखे, उनके अंदर भी पोस्ट कोविड और लॉन्ग कोविड जरूर देखा गया है। तो इसलिए लोग ध्यान जरूर देखें, जब भी राइज होता है उस समय एटलीस्ट आपको सभी तरह की सावधानियां बरतने की जरूरत है, जिसके लिए हम बार-बार अलर्ट करते रहते हैं। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट आ जाता है क्योंकि बूस्टर 27% लोगों ने लिया और उसमें काफी लोग ऐसे भी हैं जो कोमॉर्बिड वाले हैं जिन्होंने बूस्टर नहीं लिया, तो एटलीस्ट कोमॉर्बिड लोग अपना बूस्टर जरूर ले लें।
जी। जी समीर भाटी जी, बहुत ज़रूरी बात आप कह रहे हैं और उम्मीद है कि वाकई जिन्होंने अभी तक बूस्टर नहीं लिया है वो अब बूस्टर की तरफ अग्रसर होंगे। आप हमारे साथ बने रहिए। बिल्कुल, आप सभी ने बहुत अच्छी जानकारी हमारे दर्शकों के साथ साझा की है, ये बहुत ज़रूरी जानकारी। समीर भाटी जी, बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, अपना समय देने के लिए।